तो दोस्तों OnePlus के तरफ से OnePlus Nord के users के लिए बहुत ही अच्छी good news जो है finally निकल के आ चुके है Finally OnePlus Nord के लिए latest February 2022 का software update जो है वो रॉल आट किया गया है दोस्तों मैं आपका बता तूँ कि इसके update का जो वर्जन है Oxygen OS 11.1.9.9 और इसके साथ इस update में कुछ bugs बगेरा fix किया गये है तो सबसे पहले अगर हम इसके change log की बात करें तो इसमें आपको गैलरी से जब भी आप कोई भी पिच्चर बगेरा शेर करते थे किसी को तो आपको जहें वहाँ पर freezing का कुछ issue आता था यानि कि आप पिच्चर गैलरी से शेर नहीं कर पाते से freeze बगेरा का issue आपको देखने को मिल रहा था तो यह issue फाइनली इस update में fix कर दिया गया है प्रफॉर्मेंस इंक्रीज कर दी गई है और इसके लावर lag इशू या अधर कोई भी इशू इसमें था वो इसमें fix हो चुका है तो हालकि अपडेट करना चाहिए छोटा सा अपडेट आपको देखने को मिलता है ज्यादा नहीं है और अगर आपके वास भी oneplus not smartphone है तो आप भी oxygen os 11.1.9.9 का जो लेटेस्ट अपडेट है वो अपने डिवाइस में चेक कर सकते हैं अगर आपको यह अपडेट फाइनली मिल चुका है तो आप भी अपने डिवाइस में इस अपडेट को जो है इंस्टॉल कर सकते हैं जिसके बाद यह बग जो है आपके smartphone में fix हो जाएगा और improvements भी आपको देखने को मिल जाएगी और अगर आपको अपडेट अभी तक नहीं के अपडेट की उमीद करता हूँ आज की information आपको काफी जड़ा interesting लगी होगी वीडियो पसंद आया है इसे like ब्यूर कीजे साथ सब्सक्राइब बीचे हमारे चैनल को भी आपडेट के लिए फिर मिलेंगे इस interesting वीडियो के साथ तब तक के लिए दोस्तो जैहिन